हेलो स्टूडेंट्स, जो टॉपिक अपने अब डिस्कस कर रहे हैं वो कार्बोनिल यौगिक बनाने की विधियाँ। तो इसमें अपने कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Method डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। जैसे पहला Method आता है अल्कोहल के ऑक्सीकरण से, अल्कोहल के ऑक्सीकरण से। अब ऑक्सीकरण जो है, ऑक्सीकरण क्या होता है? हाइड्रोजन का निकलना और ऑक्सीजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का निकलना, ऑक्सीजन का जुड़ना। यहाँ जो हम ऑक्सीकारक ले रहे हैं वो दुर्बल ऑक्सीकारक हैं, जैसे सी आर ओ थ्री और P C C. C R O three और पी सी सी जो हैं वो दुर्बल ऑक्सीकारक हैं, तो ये सिर्फ अल्कोहल में से हाइड्रोजन निकालने का काम करते हैं। अब अपने जब अल्कोहल में से हाइड्रोजन निकालेंगे तो अब जैसे ये वन डिग्री अल्कोहल ली है अपन ने, तो वन डिग्री अल्कोहल में से हाइड्रोजन निकालें तो एक एच तो ये गया जो ओ के साथ जुड़ा हुआ है, तो अगला एच जो है जो ओ के साथ वाला कार्बन है यहाँ से जाएगा। अब जब ये दोनों एच निकल जाएंगे तो बनता है C H three C H O, C H three C H O यानी एल्डिहाइड। अतः वन डिग्री अल्कोहल का जब हम ऑक्सीकरण करते हैं तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो एल्डिहाइड होगा। तो वन डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीकरण से बनने वाला उत्पाद एल्डिहाइड। अब टू डिग्री अल्कोहल देखें तो टू डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण भी अपने दुर्बल ऑक्सीकारक की उपस्थिति जैसे सी आर ओ थ्री या पी सी सी की उपस्थिति में जब करते हैं तो ऑक्सीकरण का मीन फिर वही हाइड्रोजन निकलना ऑक्सीजन जुड़ना, हाइड्रोजन निकलना ऑक्सीजन जुड़ना। लेकिन यहाँ सिर्फ हाइड्रोजन निकलेगी क्योंकि सी आर ओ थ्री या पी सी सी जो है वो दुर्बल ऑक्सीकारक है। तो जब हम हाइड्रोजन निकालेंगे तो एक एच तो गया ये जो ओ के साथ जुड़ा हुआ है, अगला एच ओ के साथ वाले कार्बन से यानी इससे, तो जब ये एच दोनों निकल जाएंगे तो इसके बाद बचता है C H three C O C H three यानी ketone, C H three C H three C O C H three. तो टू डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण जब हम करते हैं तो हमें जो उत्पाद मिलेगा वो कीटोन। तो वन डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीकरण से बनने वाला उत्पाद एल्डिहाइड और टू डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीकरण से बनने वाला उत्पाद कीटोन। अब वी अगली जो दूसरी हेडिंग आती है विहाइड्रोजनीकरण, अल्कोहल का विहाइड्रोजनीकरण। विहाइड्रोजनीकरण क्या है? हाइड्रोजन का निकलना। ऑक्सीकरण भी क्या था? हाइड्रोजन का निकलना। It mean दोनों समीकरण बिल्कुल सेम होंगी, सिर्फ फर्क होगा तो उत्प्रेरक का। विहाइड्रोजनीकरण में जो उत्प्रेरक आता है वो या तो एजी और या फिर सी यू, या तो उत्प्रेरक आएगा ए जी और या सी यू. और टेम्परेचर जो इसमें होता है वो 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है, 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, या हम कह सकते हैं 573 केल्विन। तो ए जी या ए यू की उपस्थिति 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप, हाइड्रोजन निकलेगी, तो हाइड्रोजन निकलेगी तो बनेगा वही 1 डिग्री अल्कोहल से एल्डिहाइड और 2 डिग्री अल्कोहल से कीटोन। अतः 1 डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण करते हैं या हाइड्रोजनीकरण करते हैं तो बनने वाला उत्पाद एल्डिहाइड, और 2 डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण करते हैं तो बनने वाला उत्पाद कीटोन। अब अगला Method वसा अम्लों के कैल्शियम लवण के शुष्क आसवन से। तो इसमें जब हम ड्राई डिस्टिलेशन करते हैं, शुष्क आसवन करते हैं, तो C A C O three calcium carbonate निकलता है, C A C O three निकलता है, C A C O three निकालना है अपने को। तो कैल्शियम एसिटेट, कैल्शियम एसिटेट का फार्मूला यहाँ ऊपर बताया हुआ है। कैल्शियम हो गया C A plus two, acetate हो गया C H three C O minus. तो जब हम फार्मूला बनाएंगे तो C H three C O O की ट्वाइस सी ए बनेगा। तो यहाँ C H three C O O की ट्वाइस और सी ए, ये फार्मूला बन गया। अब शुष्क आसवन करते टाइम हमने C A C O three remove करना है। तो जब C A C O three remove करेंगे तो सी ए सी ओ थ्री ये रिमूव कर दिया, सी ए सी ओ थ्री। तो इसको रिमूव करने के बाद बचा क्या, C H three C O C H three, C H three C O C H three. तो ये पार्ट जो बचा है C H three C O C H three, ये प्रोडक्ट बना देगा हमारा। तो कैल्शियम एसीटेट के शुष्क आसवन से बना acetone C H three C O C H three. अब अगर अकेला कैल्शियम फॉर्मेट लेते तो सी ए सी ओ थ्री निकालें तो ये सी ए सी ओ थ्री, ये सी ए सी ओ थ्री गया। तो इस सी ए सी ओ थ्री के जाने के बाद देखिए क्या बचता है, H C H O, H C H O अतः फॉर्मल्डिहाइड मैथेनल बनता है। तो कैल्शियम एसिटेट के शुष्क आसवन से एसीटोन और कैल्शियम फॉर्मेट के शुष्क आसवन से मैथेनल बनता है। अब अगर दोनों ही ले लिए जाते, कैल्शियम एसिटेट भी और कैल्शियम फॉर्मेट भी, तो सी ए सी ओ थ्री निकालना है अपने को। तो सी ए सी ओ थ्री ये गया C A C O three, same ऐसे ही यहाँ से भी C A C O three. तो जब हम C A C O three निकाल देते हैं, ये पार्ट जब निकल जाएगा तो उसके बाद देखिए क्या बचा, C H three C H O, C H three C H O, इधर से भी C H three C H O, यानी कुल मिला के एथेनॉल। तो जब हमने अकेला कैल्शियम एसिटेट लेते हैं, जब अपन अकेला कैल्शियम एसिटेट लेते हैं तो एसीटोन, अकेला कैल्शियम फार्मेट लेते हैं तो मेथेनॉल, और अगर दोनों का मिक्सचर ले लेते हैं तो एथेनॉल की प्राप्ति होती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैल्शियम एसिटेट के शुष्क आसवन से बनता है एसीटोन, कैल्शियम फार्मेट के शुष्क आसवन से बनता है मेथेनॉल, और दोनों का मिक्सचर लेते हैं तो एथेनॉल, एसिटल्डिहाइड। अब कहता है वसा अम्ल से। वसा अम्ल वाला सेम प्रोसेस है, वही जो अपने पीछे पड़ा है, बस वहाँ C A C O three निकल रहा था, या H two C O three निकलेगा, एच टू सी ओ थ्री। तो जब हम H two C O three निकालेंगे तो सी ए की जगह दो एच आ गए हैं, क्योंकि सी ए पे क्या चार्ज है, सी ए पे जो चार्ज होता है वो प्लस का टू, और एच पे जो चार्ज होता है वो प्लस का वन आता है। एक सी ए की जगह दो एच आएंगे, तो एक सी ए की जगह दो एच ले लिए। तो जहां हम पहले सी ए सी ओ थ्री निकाल रहे थे वहां अब H two C O three निकालेंगे, क्योंकि सी ए पे चार्ज क्या था प्लस टू, एच पे चार्ज क्या है प्लस वन, इसलिए एक सी ए की जगह हमें दो एच लेने पड़ेंगे। तो जहां हम सी ए सी ओ थ्री निकाल रहे थे वहां हम एच टू सी ओ थ्री निकालेंगे, और एच टू सी ओ थ्री आगे चलकर टूट जाएगा एच टू और सी ओ टू में, बाकी प्रोडक्ट वही बनेगा एसीटोन। जब एसिटिक अम्ल लिया तो एसीटोन, वहाँ कैल्शियम एसिटेट लिया था तो एसीटोन था, यहाँ एसिटिक अम्ल लिया है तो एसीटोन है। फार्मिक अम्ल लेते हैं तो मेथेनॉल, सेम वही प्रोसेस, फार्मिक अम्ल लेंगे तो मेथेनॉल, वहाँ कैल्शियम फार्मेट लिया था तो मेथेनॉल। दोनों का मिक्सचर लेते हैं, दोनों का मिक्सचर लेते हैं तो वहाँ भी एथेनॉल या एसिटल्डिहाइड, तो यहाँ भी एथेनॉल या एसिटल्डिहाइड ही बनेगा, क्योंकि जब हम H two C O three निकालेंगे तो ये H two C O three ये निकाल दें अगर अपने H two C O three तो एथेनॉल मिलता है हमारे को, तो प्रोडक्ट बना एथेनॉल। अगला Method आता है अल्काइन के जल योजन से। तो अल्काइन का जो जल योजन होता है मार्कोनिकाफ नियम से, मार्कोनिकाफ नियम से। मार्कोनिकाफ नियम क्या कहता है कि हाइड्रोजन जो है उस द्विबंधित या त्रिबंधित कार्बन से जुड़ता है जिस पर एच ज़्यादा होते हैं। तो जो अल्काइन में कार्बन और कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड है, हमने उसको सिंगल में कन्वर्ट कर देना है।
तो जब हम उसको सिंगल में कन्वर्ट कर देंगे तो दो बॉन्ड तो इसके फ्री हो जाएंगे और दो बॉन्ड इसके फ्री हो जाएंगे। H हम वहाँ जोड़ेंगे मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार जहाँ H ज़्यादा है। अब जैसे देखें, इसमें हमने ट्रिपल को सिंगल किया तो ये ट्रिपल बॉन्ड था कार्बन और कार्बन के बीच, तो ये हमने यहाँ सिंगल कर दिया कार्बन और कार्बन वाले बॉन्ड को। तो जब हमने सिंगल किया तो दो बॉन्ड इसके खाली हुए, दो बॉन्ड इसके खाली हुए, दो बॉन्ड तो इस कार्बन के खाली हो गए और दो इस कार्बन के। अब अपने को ये देखना है कि H वहाँ जोड़ने हैं जहाँ H ज़्यादा है। अब दोनों में से किसके पास H ज़्यादा है? बराबर है दोनों के पास, तो किसी भी एक के साथ हम ये दोनों H जोड़ देंगे। तो मान लो ये दोनों H इस कार्बन से हमने जोड़ दिए, इससे, इस कार्बन से, तो इसमें पहले एक H था, दो और आगे तो तीन हो गए, तो ये कार्बन ये रहा यहाँ, तो पहले इसके पास एक H था, अब दो और आगे तो तीन हो गए, और O जो है वो हमने इस कार्बन से जोड़ दिया, तो ये सी एच ओ बन जाएगा, सी एच ओ, ये सी एच ओ बन गया। तो इस प्रकार जब एथाइन का जलयोजन करते हैं तो एथेनेल बनता है। अब प्रोपाइन में देखें, फिर ट्रिपल को सिंगल करेंगे, दो बॉन्ड इसके खाली होंगे और दो बॉन्ड इसके खाली हो जाएंगे, तो दो दो बॉन्ड खाली हो जाएंगे कब? जब ट्रिपल को सिंगल कर देंगे। अब एच वहाँ जोड़ना है जहाँ एच ज़्यादा है। अब देखिए किस पे एच ज़्यादा है, इस कार्बन से एक एच जुड़ा हुआ है, जबकि इस कार्बन से कोई एच जुड़ा हुआ नहीं है, तो इस कार्बन पे एच ज़्यादा है, इस कार्बन पे, तो एच यहीं जोड़ेंगे, तो दोनों एच यहाँ जोड़ दिए, तो एक एच पहले से था, दो और आ गए तो तीन एच हो गए, ये सी एच थ्री बन गया। और ओ हमने इस कार्बन से जोड़ दिया तो ये सी ओ, सी ओ बन गया, सी ओ। तो इस तरह जो प्रोपाइन लिया तो वहाँ कीटोन बन गया। तो एथाइन से एथेनेल, प्रोपाइन से कीटोन। रोजेनमुंड अपचयन, रोजेनमुंड अपचयन जो है P D B A S O four की उपस्थिति में होता है। B A S O four जो है वो उत्प्रेरक विष का काम करता है, जो पी डी की क्रियाशीलता को कम कर देता है, नहीं तो पी डी इसका फर्दर अपचयन करता है इस उत्पाद का, लेकिन अब पी डी जो विकारक है उसका एक बार ही अपचयन कर पाता है, तो यहाँ से एच सी एल रिमूव होता है, एच सी एल। तो एच सी एल रिमूव होने के बाद जो प्रोडक्ट बनेगा वो aldehyde, C H three C H O aldehyde. तो इस प्रकार रोजेनमुंड अपचयन में एसिटिल क्लोराइड से एल्डिहाइड।
अब बात करें ओजोनीय बढ़न की, एल्कीन का ओजोनीय बढ़न, तो ओजोनीय बढ़न करते समय पहले ओजोन से क्रिया कराते हैं, ओजोनाइड बनता है, फिर Z N plus H two से क्रिया कराते हैं। लेकिन कंपटीशन में अपने को डायरेक्ट आंसर देना होता है, तो करेंगे कैसे। इसमें एल्कीन में डबल बॉन्ड होगा, सी डबल बॉन्ड सी, हम उसको डबल बॉन्ड पे तोड़ेंगे, ए को यहाँ जोड़ देंगे और ए को यहाँ जोड़ देंगे। तो जैसे ये है तो यहाँ मैंने डबल बॉन्ड पे तोड़ना है इसको, तो यहाँ इसको डबल बॉन्ड पे तोड़ दिया, यहाँ डबल बॉन्ड पे तोड़ दिया इसको, तो ए को यहाँ जोड़ दिया इस तरफ और ए को यहाँ जोड़ दिया इस तरफ। तो इस प्रकार एल्डिहाइड या कीटोन बनते हैं। अगर यहाँ एच होगा तो एल्डिहाइड बन जाएगा C H O, otherwise ketone बन जाएगा। तो ये आपने ओजोनीय बढ़न करा के देखने हैं, एथीन का, प्रोपीन का, ब्यूट वन इन का, ब्यूट टू इन का, two methyl but two ene का, two three di methyl but two ene का, और आंसर देने हैं। जैसे सिंपल सा एग्जांपल उठाएं अपने, कोई सा भी एक एग्जांपल एथीन मान लो उठा लें अपने, तो एथीन क्या हो गया, C H two double bond C H two, C H two double bond C H two. अब अपने यहाँ से तोड़ेंगे इसको, तो क्या बचा सी एच टू, यहाँ ओ जोड़ेंगे, यहाँ भी ओ जोड़ेंगे, तो एच सी एच ओ बन गया, सी एच टू ओ मतलब H C H O, H C H O. तो इस प्रकार मैथेनिल की प्राप्ति होती है जब हम एथीन का ओजोनीय बढ़न करते हैं। बाकी प्रोपीन का, ब्यूट वन इन का, ब्यूट टू इन का ये करके देखेंगे, फिर प्रोडक्ट बताएंगे। आगे स्टीफन अभिक्रिया, स्टीफन अभिक्रिया पे चलें तो साइनाइड का अपचयन है S N C L two और एच सी एल के द्वारा। साइनाइड का अपचयन S N C L two और एच सी एल के द्वारा स्टीफन अभिक्रिया है। अब एस एन पर या तो प्लस टू चार्ज होता है, एस एन पर या तो प्लस टू होता है या प्लस फोर, तो S N C L two है अपने पास। अब ये कन्वर्ट हो जाता है S N C L four में, S N C L four में, तो दो सी एल चाहिए, इसलिए हमने यहाँ दो एच सी एल ले लेने हैं। अभी हमने दो एच सी एल ले लिए, तो दो सी एल तो जुड़ गए इसमें S N C L four बनाने में। भाई S N C L two के पास पहले दो सी एल थे, दो सी एल यहाँ से निकले, चार सी एल हो गए, तो बचे क्या हमारे पास दो एच, दो एच बच गए। अब वो दो एच आगे साइनाइड में जुड़ेंगे, तो साइनाइड का जो ट्रिपल बॉन्ड था वो हमने डबल कर दिया, जो ट्रिपल बॉन्ड था वो डबल कर दिया, तो ट्रिपल को डबल करते ही एक एक बॉन्ड दोनों का फ्री हो गया, सी का भी और एन का भी। तो एक एच हमने सी के साथ जोड़ दिया और एक एच ही हमने एन के साथ जोड़ दिया। तो इस प्रकार सी के साथ भी एक एच जोड़ दिया और एन के साथ भी एक एच जोड़ दिया। तो वापस देखिए एक बार, S N C L two था, S N C L four में बदला तो दो एच सी एल लेने पड़े अपने को, दो सी एल इसमें जुड़ गए, दो एच हमारे को बच गए, दो एच। वो दो एच जो बचे वो ट्रिपल को डबल किया, दोनों के साथ एक एक एच जोड़ा। अब जल वर्णन कराना है, तो जल वर्णन कराना है तो हमने ये बॉन्ड तोड़ा यहाँ, तो यहाँ कितने बॉन्ड टूट गए, दो, तो दो बॉन्ड टूट गए। अब सी और एन में से नेगेटिव पार्ट कौन सा है, किसकी विद्युत ऋणता ज़्यादा है सी और एन में से, एन की, तो एन नेगेटिव है और यानी सी पॉजिटिव है। तो जल के जो एच थे वो पॉजिटिव थे, हमने एन के साथ जोड़ दिए, और जो ओ नेगेटिव था वो हमने सी के साथ जोड़ दिया। तो इस प्रकार यहाँ C H three C H O की प्राप्ति हुई, एथेनेल की प्राप्ति हुई, C H three C H O ethanal. Grignard विकर्मक वाली रिएक्शन देखनी है करके, और फिर हम रासायनिक अभिक्रियाओं की बात करेंगे, रासायनिक अभिक्रियाएं, लेकिन पहले बनाने की विधियां कंप्लीट कर लें, रिपीट कर लें आज। Thank you.